हमने यह तो डिस्कस किया कि कीवर्ड सर्च कैसे करनी है कीवर्ड सर्च और्गनाइस कैसे करनी है लेकिन अब इससे नेक्स टप जी है कि हमने ये भी देखना है कि कीवर्ड को हमने अपने बिजनस गोल के साथ कैसे लिंक करना है अब आपने एक बिजनस खोला है तो आपको अल्टिमेट ली क्या चाहिए किसी भी business के ultimate जो कोशिश होती है वो sales होती है charity तो है नहीं कि आपको पैसे ना मिलें तो कोई मसला नहीं है तो हर business sales को focus करता है और यही मक्सद होता marketing का और sales का तो marketing में भी हमने ये देखना है कि कौन सी चीजें हमें sales की तरफ लेके जा रही है और हमने जब keyword की research करनी है तो हमने ये देखना है कि कौन से keywords है जो हमें sales जनरेट करके दे सकते हैं और हमें किन keywords की गेने से rank करना है जो कि हमारे business related है अब इसमें एक बड़ी चीज़ ध्यान करने वाली है वो ये कि आप अकसर गलत keyword research भी कर लेते हैं गलत keyword research क्या होती है गलत keyword research ये हो सकती है कि आपने जो आपका business है या जो आपकी products हैं आपने वो तो search किया लेकिन उसके साथ बहुत सारे ideas Google आपको keyword research में और भी दिखाता है अगर आपने वो different ideas भी अपनी website में optimize करना शुरू कर दिये जो कि ultimately आपकी audience नहीं है या वो लोग जो search करते हैं वो आपसे शायद कभी buy भी ना करें तो आपकी एक effort जाया होगी उसको SEO करने पर तो इसलिए बड़ा important है कि आप उन keywords को filter out करें और उन keywords से focus करें जो आपको help करेंगे sales में और marketing में तो हमें exactly अपने business goals पता होने चाहिए कि हमारा business क्या है हम क्या बेचते हैं और उसके audience कौन है और वो क्या search कर रही होगी हमारी products दूनने के लिए इसके इलावा जितने भी आपको data मिलेगा और आपको मिलेगा राइट वो आपने filter out करना है अगर आप उसको filter out नहीं करेंगे तो मसला यह होगा कि आप focus हट जाएगा और आप गलत keywords पर कोशिश करके rank तो कर जाएगे लेकिन मसला यह होगा कि फिर आपको rank करने से traffic में मिल जाए बट उन keywords की value नहीं होगी क्योंकि वो keywords आपके business goals को support नहीं करते हैं हमें यह देखना है कि हमारे business goals क्या हैं तो इस example में हम चुके mobile phone store की बात कर रहे है mobile phone store का business goal क्या है कि ज्यादा से ज्यादा mobile बिकें और उसके लिए लोग क्या search करेंगे लोग internet पे जाएंगे Google को open करेंगे और उसमें जाकर mobile phones या mobile phone accessories या brand का नाम लिखकर mobile phone लिखेंगे तो हमने भी यह देखना है कि हमारे कौन से ऐसे keywords हैं जो हमारी audience search कर रही होगी और मैं आपको live दिखाऊंगा कि जो हमने पहले keyword research की है उसमें हमें किस तरह से filter out करना है कि कौन से keyword जो मेरे business goals को justify करते हैं और कौन से keyword जो मेरे business goals के against हैं और मुझे अनुकसान पहुंचा सकते हैं तो being a mobile store मुझे कुछ keywords चाहिए और मुझे कुछ keywords नहीं चाहिए उसके लिए ये exercise हम करेंगे आईए मैं आपको दिखाता हूँ मैं अपनी Google Drive में जाओंगा जहाँ पर मैंने अपना data save रखा है और मैं mobile phone store के folder के अंदर keyword search के folder के अंदर जाओंगा और वहाँ पर मैं जैसे कि आप देख सकते हैं एक मेरा mobile phone accessories का folder और एक mobile phones का folder है मैं mobile phones के अंदर जाओंगा और वहाँ पर जितने भी मैंने keyword की file हैं उन्में से मैं एक file open कर लूँगा अब चुक्के नाम पढ़ने में मुश्किल हो रहा है मैं अब इसका view change कर सकता हूँ view change करने के लिए मैं Google की top right option में इसको list view कर लूँगा list view करने के बाद आप देखेंगे कि किस तरह से मुझे अब file के नाम पढ़ने में असानी है और उसके बाद मुझे यह भी पता है कि उसके honor कोन है और उसकी last modified date किया है इसमें मुझे जो keyword research file चाहिए वो है mobile phones मैं उसको open करूँगा और अगर आपको याद हो तो हमने पहले इसको sort किया था इसको optimize किया था और यह अभी उसी तरह से ही पढ़ी वी है और मुझे अब इसमें से जो धुनना है वो यह कि मुझे कौन से keywords हैं जो मेरे business goals को justify करते हैं और कौन से keywords हैं जो मुझे नहीं चाहिए मैं column B में थोड़ा सा view करना शूरू करूंगा अगर आपने इसको sort नहीं किया था तो आप यह कर सकते हैं कि पहले आप इसको sort कर लें और मेरी फिल हल जो file sorted है वो column E यह नहीं के minimum search volume से मैंने उसको highest to lowest sort किया है जिस keywords से सबसे ज़्यादा सर्च होने वाले keywords उपर हैं और बाकी आईसा-ईसा उससे कम सर्च होने वाले बतद्रीच नीचे नजर आ रहे हैं मुझे तो मैं सबसे पहले उन keywords पर दिहान दूँगा जो सबसे ज़्यादा सर्च हो रहे हैं क्योंकि मुझे traffic चाहिए और मैं उन keywords को ignore नहीं कर सकता जो highly search keywords हैं और मैं keyword पर focus पहले नहीं कर सकता जो बिल्कुल भी search नहीं हो रहे हैं तो मैं highest to lowest organize करने के बाद अब मैं बारी बारी इसको देखूँ हो कि कौन से ऐसे keywords हैं जो मुझे helpful रहेंगे तो पहला keyword है mobile phone यह बिल्कुल मेरे business related है mobile phone मैं चाहूँगा कि मैं ultimately इस पर rank करूँ लेकिन चुब कि एक short tail keyword है और हम दिकर कर चुके हैं कि short tail keywords normally broad keywords होती है इनमें searches तो बहुत ज्यादा होती है लेकिन इसमें intent बिल्कुल नहीं नजर आती intent तो मराद कि user के सोच से वो keyword search कर रहा है वो आपके business goal से वो relate करता है कि नहीं यह ना google को पता चलता है कि ना आपको पता चलता है for example अगर हम mobile phone की example लें जो लोग mobile phone search कर रहे हैं हमें नहीं पता है वो mobile phone खरीदना चाहते हैं या वो mobile phone बेचना चाहते हैं या उनका mobile phone तूट गया है उसको repair कराना चाहते हैं या वो maybe mobile phone की कोई video देख रहे हो तो हम किसी भी तरह से कोई भी assumption नहीं कर सकते हमारे लिए बिलकुर relevant है भी और नहीं भी लेकिन मैं इसको primary keyword नहीं रखना चाहूंगा क्योंकि इसके ओपर competition ज्यादा होगा और इसके ओपर rank करना मुश्किल होगा हमें उन keywords को निकालना है जो ज़्यादा असान है और ज़्यादा relevant है तो मैं कोशिश ये करूँगा कि मैं long tail keywords के ओपर जाओं जिसमें मुझे ज़्यादा intent clear होगी और मैं आपको दिखाता हूँ कि वह कैसे कर सकते हैं mobile phone मेरे लिए एक relevant keyword है तो मैं इसको highlight कर लूँगा yellow color से yellow color का मतलब यह है कि वह keyword जो मुझे शायद बाद में फाइदा दे सके मैं उनको याद रखने के लिए yellow से highlight करूँगा लेकिन मैं नीचे जाओंगा और कोशिश करूँगा कि वह exact phone निकालू जो मुझे help करेंगे for example कोई best android phone search कर रहा है तो मैं अगर android phone बेच रहा हूँ को मैं इस keyword की गेंश्ट optimize कर दूँ यह मुझे relevant keyword लग रहा है और मैं इसको green color से highlight कर दूँगा ताके मैं इसको बाद में याद रक सकूँ कि यह मेरे primary keyword है फिर मैं नीचे scroll करता जाओंगा जैसे कि आप देख रहे हैं कि इसमें वह सारी ऐसी keywords हैं जो हमें नहीं चाहिए उसमें for example mobile themes यह ऐसा keyword है जो हम नहीं बेच रहे यह हमारी traffic हम से ले सकता है तो मुझे ऐसे keyword के ओपर rank नहीं करना तो मैं इसको red में highlight कर दूँगा जो कि मुझे helpful नहीं है एक keyword मुझे बड़ा interesting लग रहा है जो इसका नाम compare mobile phones है अब जो लोग mobile phone compare कर रहे होते हैं वो normally decision ले रहे होते हैं कि कौन सा phone उनको अच्छा लग रहा है उसके features देख रहे होते हैं तो मेरे पास यह opportunity है कि इस तरह की audience को मैं अपनी वेब्सेट पे compare mobile phones का एक page बनाकर मैं different mobile phones compare करता रहा हूं उसमें और इस पे मैं rank कर जूँ ताकि जब भी कोई Google में यह सरच करे कि mobile phone compare करने है उसको मेरा result दिखा सके हैं इसी तरह से mobile phones for sale मुझे एक interesting keyword लग रहा है मैं इसको भी green mark करूँगा और आप इसी तरह से जब चलते चले जाएंगे तो आपको बहुत सर्यासी keywords मिलेंगे जो आपको लगेगा कि यह बिलकुल आपस related keywords हैं तो यह आपको helpful रहेंगे तो अगर आप use mobile phone बेच रहे हैं तो यहाँ पर एक keyword use mobile phones का भी है अगर आपकी दुकान या आप अपने दुकान पर use mobile phones रखते हैं तो आप चाहेंगे कि अगर को use mobile phone सरच कर रहे हैं तो आप उनको भी cater करें तो अगर आपका यह primary business है तो आप इसको green mark कर लें ताकि आप इसको as a priority लें अगर आपको यह primary business नहीं है तो आप इसको yellow mark कर सकते हैं ताकि इन future आप इसको जब आप green वाले keywords पर rank कर जाएं तब आप yellow वाले keywords पर आ सकते हैं तो trainees जैसे कि आपने देखा इस lesson मैंने आपको यह बताया कि किस तरह से आप अपनी keywords को अपने business goal से link कर सकते हैं इसमें ऐसे keywords मिले जो मेरे business से बिलकुल related थे लेकिन ऐसे keywords मिले जो मेरे business से बिलकुल related नहीं थे तो हमने यही काम करना होता है सब keywords के against और सब products against यह तो just एक example थी जितनी भी exercises आप करेंगे जितने भी आप pages बनाएंगे जब भी आप keyword research करेंगे आपको यह exercise repeat करनी है और यह lengthy exercise है बट यह बहुत ही important और बहुत ही relevant exercise है अगर आपने अपने ऐसे keywords सेलेक्ट कर लिए जो आपके business goals से लिंक नहीं करते हैं तो मैं आपको दुबारा बताता चलूँ कि आप ultimately अपना नुकसान करेंगे क्योंकि आप उन पे time और effort लगाएंगे और यहां तक कि शायद आपको अपनी किसी को hire करके SEO करानी पड़े या वो सबकी चीजों की cost आपको bear करनी पड़ेगी और ultimately वो keywords आपके business को help नहीं करेंगे क्योंकि वो आपकी target audience नहीं होगी आपने बड़े तसली से बड़े अराम से ये सोचना है कि आपके business goals क्या हैं और उन business goals के गया हैं कौन से लोग क्या search कर सकते हैं ये इंतहाई important effort है जिसको करना जरूरी भी है क्योंकि इसके बाद जितनी भी exercise हम करेंगे वो इनी keywords की base पे चलेगी अगर आपका ये process गलत हो गया तो बाकी सारा SEO का process बिकार जाएगा क्योंकि आप SEO चुछी कर लेंगे उन keywords के gains जो आपको नहीं चाहिए थे और जब आप उस पे rank कर जाएंगे तो आपको पता ये चलेगा कि आपके वो keywords पे traffic शायद आप भी जाए लेकिन आपको वो sales नहीं दे रही है तो ये बड़ा जरूरी है कि हमें business goals लिंक करने हैं अपने keywords के साथ